इस समय हम एमदाबाद से सटे सीलज गाउं में हैं और आप मेरे ठीक बाजू में एक नन्ना सा पौधा देख सकते हैं इससे भूई आउला का जाता है ऐसा पौधा जो की भूमी से सटा हुआ हो और इसमें पत्तियों की निशली सता पर आउले की समान से रचनाए हो शाद इसलिए इसे भूई आउला का जाता है इसका खास तोर पर उपयोग लीवर के लिए होता है यानि जिनें पी लिया हो जाए उन्हें इसके पांचांग का काढ़ा पिलाया जाए तो माना जाता है कि 15 से 20 जिनों के अंदर में पी लिया रोग से मुक्ती मिल जाती है इसके अलावा इसकी जणों को काढ़ा बनाकर पीने से अस्थमा के रोगियों को काफी तेजी से आराम मिलता है इनकी पत्तियों को साफ कर लिया जाए और उन्हें उबाला जाए उबाल कर च्छाना जाए और दो-दो बून आखों में रोज सुवेय डाला जाए तो माना जाता है कि जिनकी आखों की रोशनी बहुत कमजूर हो गई हो उन्हें बड़ी तेजी से इसमें फायदा मिलता है इसके कई सारे ऐसे आउस दिगून हैं जिने पारंपरिक तोर पर आधिवासी या गामेंट जन इस्तमाल करते आ रहे हैं और इन पर आधिनिक विज्ञान ने भी अपना ठपका लगा दिया है अगले बार किसी नहीं जानकारी की साथ मिलेंगे तब तक नमस्कार